नमस्का दोस्तों, स्वाकत हैं आप सभी का हमारे चैनल पर आज मैं बात करने वाली हूँ पोटेशियम के बारे में और आप इसकी कमी होने पर किन चीजों का सीवन कर सकते हैं, उसके बारे में भी जानकरी दूँगे स्वास्त रहने के लिए आईरन, मिनरल्स, विटामीन और केल्सियम आदी सभी बहुत ही ज़रूरी होते हैं जिन में से एक पोटेशियम भी होता है शरीर में पोटेशियम की कमी को हाईपो केलिमिया कहा जाता है स्वस्त रहने और बिमारियों से बचने के लिए हर किसी के शरीर को रुजाना 47,000 मिली ग्राम पोटेशियम की जरूरत होती है क्योंकि पोटेशियम दिल, दिमाग और मास पेशियों की कारे प्रणाली को सुचारू ढंक से चलाने में बहुत ही मददकार होता है दोस्तों शरीर में पोटेशियम की कमी से हाइपो कैलेमिया जैसा की मैंने आपको बताया और मानसिक रोक होने का भी रिस्क सबसे ज़ादा बढ़ जाता है दोस्तों पोटेशियम की कमी के कुछ सिम्टम्स भी होते हैं जैसे की कमजोरी पोटेशियम की कमी के कारण शरीर में एसिट की मातरा बढ़ जाती है जिससे की शरीर में सुस्ती, ठकान और कमजोरी मैसूस होने लग जाती है वहीं अधिक तनाव या फिर डिप्रेशन का होना भी पोटेशियम की कमी का संकेत हो सकता है इतना ही नहीं पोटेशियम की कमी से होने वाला तनाव मानसिक समस्याओं का कारण भी बन सकता है दोस्तों अगर आपके शरीर में पोटेशियम की कमी है तो आपको नेंद ना आने की समस्या भी हो सकती है वहीं शरीर में पोटेशियम की कमी का एक बड़ा लक्षन थकान भी होता है इसकी कमी की कारण आप थोड़ा काम करने के बाद या फिर चलने के बाद थक जाते हैं दरसल शरीर में मौजूद कोशिकाओं को कम करने के लिए पोटेशियम और खानेच लवणों की ज़रूरत होती है लेकिन इसकी पूर्टी अगर ना हो पाए तो शरीर में धकान होने लग जाती है दोस्तों वहीं मूड सुइंग होना जैसी प्रॉब्लम्स भी हो जाती है इसमें जब शरीर में इसकी मातरा कम होने लगती है तो ये दिमाग के काम करने की शम्ता को भी प्रभावित करता है इससे ही आपको मूड सुइंग यानि की विचारों में अजीब बदलाव होने लग जाते हैं वहीं दोस्तों blood pressure का बढ़ना या फिर कम होना भी इसका संकेत हो सकता है You have a potassium, दिल को स्वस्थ रखने में मदद करता है इसके साथ ही ये शरीर में sodium की मात्रा को कम बनाए रखने के साथ blood pressure को भी control में रखता है दोस्तों ऐसे में उसकी कमी होने पर blood pressure का बढ़ना या फिर कम होने जैसी problems भी हो सकती हैं आपको तो चलिए दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको potassium की कमी होने पर किन चीजों का सेवन करना चाहिए इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निविदन उन लोगों से करना चाहूंगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आये हैं करप या सबस्काइब का बटन दबा कर हमारी सदसिता को सरूर ले ले ताकि आप हमसे जुड़े रहें हमारे दुरदी का इजानकारी को रोज देख पाएं और उनसे फायता बिटा सकें दोस्तों आप इसके लिए सफेद बीन्स खा सकते हैं सफेद बीन्स पोटेशियम का एक बहुत ही अच्छा इस्तरोथ होती है और मात्र इसके जरिये ही पोटेशियम की दैनिक आवशक्त की पूर्टी भी की जा सकती है एक कप सफेद बीन्स में करीबन 3636 मिलिग्राम पोटेशियम और 673 कैलोरी पाई जाती है इसके अतिरेक्ट सफेद बीन्स फाइबर और फोलेट का भी एक अच्छा इस्तरोथ मानी जाती है दोस्तों इसलिए आप अपने इवनिंग सूप में वाइट बीन्स को ज़रूर शामिल कीजे इससे आपको फाइदा मिलेगा वहीं पालक में भी पोटेशियम काफी अच्छी मात्रा में पाया जाता है एक कप अर्थात लगभग 30 ग्राम पालक में 167 मिलिग्राम पोटेशियम और 7 कैलोरी पाय जाती है वैसे पालक पोटेशियम के अतिरेक्ट आईरन और केल्शियम का भी एक बहतरी इंस्तरोथ होता है दोस्तों जहां आईरन हेल्थ को बहतर बनाने के साथ साथ एनिमिया से भी बचाव करता है वहीं कैल्शियम हड्डियों और दांतों के लिए बेहती आवशक माना जाता है आप पालक को चाहें तो वेजिटेबल सलाद में शामिल कर सकते हैं या फिर इसके पत्तों को अपने ब्रेक्फास्ट टोस्ट में लगा सकते हैं या फिर आप इसका सूप, सबजी, स्मूदी जैसे भी आपको खाना है वैसा खा सकते हैं दोस्तों, ओके? इसके अलावा दोस्तों आप एवोकॉडो का सेवन भी कर सकते हैं एक एवोकॉडो में लगभग 975 मिलिग्राम पोटेशियम और 322 कैलोरी पाई जाती है वैसे तो एवोकॉडो एक मातर ऐसा फल है जिसमें पोटेशियम के साथ साथ हेल्दी मोनो अनसेचुरेटेट फैटी एसिड भी पाई जाते हैं जो की कोलेस्टरॉल लेवल को घटाने के साथ साथ आपके हिर्दय की रक्षा भी करते हैं दोस्तों इसके अलावा दोस्तों आप केले का सेवन भी कर सकते हैं केले को पोटेशियम सम्रद माना गया है एक बड़े केले में लगभग 487 मिलिग्राम पोटेशियम और 121 कैलोरी पाई जाती है या व्यक्ति की एनरजी को एकदम से बूस्ट अब भी करता है और साथी इसमें मौझूद फाइबर पाचन तंतर के लिए भी काफी अच्छा माना जाता है दोस्तों आप केले को चाहें तो यूँ ही खा सकते हैं या फिर इसकी स्म आपको हमारे तोरह दी गईया जनकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके सरूर बताएगा और आपको आज की जनकारी अच्छी लगियो तो इससे लाइक और शेयर जरू कीजिगा अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धनिवाद